वो बोलते हैं उची दुकान फीके पकबान, खदर की लंगोटी चांदनी का पैकदान, सौ में से हैं वो अस्टी बही मान, और फिर भी कहते हैं मेरा देश है महान नेता नर राहूल गांदी वो पप्पू है मोदी ही मन में चाह रहा है कि मोदी आना रहना चाहिए जब तक मोदी कहीं बनके रहेंगे हम मैं बताओं कभी मुझ पर घरनी बनता मुझ पर एक जौपणी में पढ़ा था धाई लाग मोदी ने दिये कुछ में तीन भैस बेकी और कुछ देड़ लग बेंक पढ़ा था तब जाकर मेरा लंटर लेंटर वाले चार मकान वहां पर तरंगा यही लहरा रहा है और मोदी ही मन में चाह गया है कि मोदी आना रहना चाहिए जब तक रहेगा जब तक मोदी कहीं बनके रहेंगे हम मोदी कहीं गैस देदी और तुम्हें और क्या क्या बता है पैसे देदी खाते में डाल जाता है दोजार लकाल लाती भीरवानी जाती है दोजार लकली आए साथे और सौधार रीते जाते और पलंग से सामान लेके घर में आते हैं गरी परिवार की एक मैला को दो लाग रुपए साल में देंगे एक लाग रुपए हर गरी महला को देंगे एक लाग वो बोलते हैं उची दुकान फीके पकबान खदर की लंगोटी चांदनी का पैकदान सौ में से हैं वो अस्री बही मान और फिर भी कहते हैं मेरा देश है महान देश में जनताओं की भामना रही है जबी तो बड़ी मसली छोटे मसली उको खा करेंगे तो पूरी सीट हैं क्या जो आए दंपा आएंगे पर लाई होगी में गदी कुछी किसकी पाइदा क्या इसलिए जो भूड भूड लड़ रहा है उसको पोड़ दो किसी एकले को बड़ मत दो के वो 25 ये वंदा अकेला आप का कहने का मतला में वो गठ बंदा नहीं इसलिए नेता नर राहूल गांदी वो पफू है वो बुद्धी हीन है जो अगर राजा को दे दे जैसे कि बंदर के हाथ मो उस्तरा दे दे तो अपना ही नुक्षन करेगा ना जितना बोलेगा उतना ही नुक्षन करेगा मोदी जा ग्रेट केंग ऑप दी वर्ल और इसलिए मोदी को पसंद करते मोदी को ही बोट देंगे लड़कियों फारंबरा उल्लान और चार साल होगी मुझे सब अथकारियों को जोने भागते भागते सब कोई अत्काई नहीं सुनके दे रहा और ना कोई पैसा मिला अनिल पारासर के पास गया दोगो जे लड़की के साधी का अनुदान चार साल होगी अभी तक नहीं मिला और किसको देंगे मोधी जी को देंगे हम बोट हां और क्या करें मैं आपके पास आ रहा हूं मैं फिर भी देंगे हम और कौन दीग रहा है कोई और नहीं दीग रहा है करें राओल कांदी को बोट करेंगे कि नहीं करेंगे रहा हमाद नफर्त मानते हैं आँ मैं नहीं नहीं तो हां को जारे खुल के आरे